हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो थे सारे वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ज़रूर उनको अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, एक ऐसी कंपनी जहाँ पे मैंने आप लोगों को कहा था कि इस कंपनी को ज़रूर फोकस में रखना, कुछ ना कुछ आप लोगों को नया नया चीज़ें सीखने को यहाँ पे मिल सकता है और एक और एक कहानी में ट्विस्ट आती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो चलिए सीक्वेंस के साथ जाएंगे, आपको कंपनी पता भी होगी, राइट। बहुत बार मैंने इससे रिलेटेड अगर देखा गया तो पिछले हफ्ते ही दो वीडियोस हो चुके थे। सो ऑलरेडी आप लोगों को चीज़ें पता है, बट जैसे मैंने कहा ना कि एक यहाँ तक स्टोरी पता है, अभी जो लेटेस्ट जो स्टोरी यहाँ पे बाज़ार में आई है वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताऊँगा, तो आपको समझ में आएगा कि ये कंपनी मतलब स्टडी करने के लिए ठीक है, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट चाहो तो आप लोग कर सकते हो, आपकी मर्जी, बट ठीक है, अब हम लोग आगे देख लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले शुरुआत कर रहे थे सीक्वेंस के साथ। तो कंपनी कौन सी है दोस्तों? तो कंपनी का नाम है वेदांता। यस, वेदांता आप लोगों को पता है निफ्टी फिफ्टी में थी कंपनी। बाद में कंपनी ने खुद ही डिसीजन लिया था। क्या डिसीजन लिया था कि हम लोग डी लिस्ट होना चाहते हैं। डी लिस्ट होने के लिए उन्होंने क्या किया था, जो भाव दिया था समवेयर अराउंड 77, 78, 70 नहीं, 87 एंड 88 के बीच में ऐसा समथिंग दिया था। जब भी जब भी मैं डी लिस्टिंग की उनकी बात करता हूँ, हमेशा मैं थैंक्स बोलना चाहता हूँ एल आई सी को। आप सभी लोगों को पता है एल आई सी ने आके बोला नहीं नहीं 320 ये आपका भाव है, ये 80 रुपये में क्या आप बात करते हो, इसलिए उनका डी लिस्ट क्या हो गया, फेल हो गया, राइट। सो ये पहले शुरुआत हुई थी। देन अगर हम लोग बात करें डी लिस्टिंग के बाद आप लोगों को पता है उन्होंने एक और अनाउंसमेंट किया था, कौन सा, डी मर्जर का। अभी डी मर्जर अगर देखा गया ना दोस्तों, एक एक्चुअल में पॉजिटिव न्यूज़ होती है, पर यहाँ पे वेदांता में हम लोग को स्टॉक में 10% की गिरावट देखने को मिली, क्योंकि समझ में नहीं आया। पहले आप डी लिस्टिंग बोल रहे थे, अभी आप वैल्यू अनलॉकिंग डी मर्जर की बात यहाँ पे कर रहे हैं। सो ये थोड़ा सा मतलब मार्केट को कंफ्यूजिंग चीज़ें लगी यहाँ पे। तो ये एक चीज़ हम लोग को देखने को मिली, ठीक है, ये भी आप लोगों को पता है क्योंकि मैंने इससे रिलेटेड भी वीडियो बनाया था। देन दोस्तों एक नया वीडियो भी आया था, किससे रिलेटेड आप सभी लोगों को पता है, हाल ही में ही आया था कि वेदांता के प्रमोटर्स ने यहाँ पे क्या किया है, 170 मिलियन शेयर्स, यस रुपीज़ नहीं दोस्तों, 170 मिलियन शेयर्स उन्होंने खरीद लिए। प्राइस कितना, 350 पर शेयर के हिसाब से। मतलब प्रमोटर ने अपने ही कंपनी में माल खरीदा है, जो कि एक पॉजिटिव साइन है। बट ये किसी को भी पता नहीं कि इसको पॉजिटिव मानना है कि नहीं, क्योंकि ये डी लिस्ट करने के लिए जाएंगे या डी मर्जर, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क। एंड दोस्तों अभी ये सब कुछ हो जाने के बाद, मतलब अगर आप लोग चेक करोगे, देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, किसका, वेदांता के शेयर का 55% था, अभी कितना हो गया, 65% यहाँ पे हो गया है। सो ये सब कुछ हो जाने के बाद अभी एक और कहानी में ट्विस्ट हम लोग को कुछ दिन पहले यहाँ पे देखने को मिले। तो चलिए आ जाते हैं यहाँ पे, वो कौन सी खबर है यहाँ पे, तो चलिए वो खबर सामने आ चुकी है। सो वेदांता की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो उन्होंने जुटाए हैं लगभग लगभग 800 मिलियन यूएसडी, मतलब होते हैं लगभग 6000 करोड़ इंडियन रुपीज़ उन्होंने पैसे जुटाए हैं। अच्छी बात है, इसमें क्या बुरी बात है, पर ये तो आधी खबर हो गई। उसके आगे देखिए, by what, by pledging the shares. Yes yes दोस्तों, मतलब अगर आप देखोगे यहाँ पे उन्होंने क्या किया, अपने शेयर्स गिरवी रख दिए और ये उन्होंने पैसा यहाँ पे उठाया। क्या उनकी पूरी 65% 6000 मतलब इतना वैल्यूएशन है? नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। जो उन्होंने अभी तक बाकी के बचे हुए जो स्टॉक्स थे वो सारे के सारे pledge यहाँ पे कर दिए। मतलब सारी चीज़ें समझ में आएगी, थोड़ा थोड़ा हम लोग आगे बढ़ लेते। ये देखिए, promoter group firm pledge the 242.26 crore और आप बोल सकते हैं 65.18% जो उनके शेयर होल्डिंग थी वो उन्होंने यहाँ पे क्या कर दिया, आप लोग देख सकते हैं pledge करते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, गिरवी रखते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो नो डाउट दोस्तों, ये कोई एक झटके में नहीं हुआ है। इसके पहले ऑलरेडी अगर आप लोग वेदांता के पुराने शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी देखोगे, जब ये 50 के रेंज में भी चल रहे थे, 50-55%, वहाँ पे भी शेयर होल्डिंग अगर आप लोग चेक करोगे तो प्लेजिंग हम लोग को देखने को मिल रही थी। बट उसके बाद भी उन्होंने जो शेयर्स यहाँ पे खरीदे हैं वो भी उन्होंने क्या किए, यहाँ पे गिरवी रख दिए। किसके लिए? यहाँ पे फंड उठाने के लिए। सो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिल रही है। सो अभी हम लोग बोलेंगे सर 65% ना किधर गया? यस 65% रखे, ठीक है। तो चलिए अभी आ जाते किसके ऊपर, शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर। अभी आप लोग देख सकते हैं वेदांता कंपनी इंफॉर्मेशन हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं। क्या नज़र आ रहा है? प्रमोटर होल्डिंग बिल्कुल नया 65.18। अगर आपने ध्यान से देखा होगा आपको अंदाज़ा आ गया होगा मैं एग्जैक्टली क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। चलो क्लिक कर लेता हूँ। ये देखिए 65.18 शेयर उनके पास है, 65.18 शेयर्स गिरवी रख दिए, मतलब पूरा 100% जो उनका शेयर है वो अभी गिरवी है एंड उससे ही उन्होंने पैसा उठाया हुआ है। अगेन कहना चाहूँगा, अगर आप लोग ये पुरानी शेयर होल्डिंग देखोगे, मैं एक बार पीछे आ जाता हूँ, मतलब आपको चीज़ें क्लियर होगी। यस, अगर आप चाहो तो ये भी शेयर होल्डिंग को भी चेक करके देखोगे, इससे पहले भी उन्होंने पूरी तरीके से ही 99.99% शेयर्स pledge ही रखे हुए थे एंड फंडिंग उठाई थी। अभी बाकी बचा कुचा भी जो उन्होंने हिस्सेदारी बढ़ाई थी उसमें भी उन्होंने सेम अपनी परंपरा को यहाँ पे चालू रखा हुआ है। मतलब अभी वेदांता के जो सारे के सारे शेयर्स है वो अभी भी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं हंड्रेड परसेंट यहाँ पे हम लोग को क्या देखने को मिल रहे हैं, गिरवी रखते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ये कंपनी जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि थोड़ा रिस्की अभी लगता है, देखा गया तो ये निफ्टी फिफ्टी में था, खुद डी लिस्टिंग होना चाहते हैं इसीलिए निफ्टी फिफ्टी से निकालना पड़ा। आप सभी लोगों को यहाँ पे पता भी है। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि वेदांता डी लिस्ट होना चाहता था इसीलिए उन्होंने यहाँ पे क्या किया, निफ्टी फिफ्टी से निकालना पड़ा उसको। तो वेदांता के बदले कौन सा नया स्टॉक है जिसको वहाँ पे निफ्टी फिफ्टी में जगह मिली थी, ज़रूर कमेंट सेक्शन में आप चाहो तो बता सकते हो। सो, बताने का मकसद क्या है दोस्तों, तो वेदांता में हम लोगों को अभी कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा ये हलचलें देखने को यहाँ पे मिल रही है। अभी शेयर्स pledge होना एंड खास करके हंड्रेड परसेंट प्लेजिंग ये कोई अच्छा संकेत नहीं है, राइट। ठीक है आप लोग पैसा उठाते हो, ठीक है वो भी चीज़ें चल जाती है, बट ऐसे मतलब शेयर होल्डर्स के लिए वो एक बहुत ही रिस्की संकेत होता है कि कल जाकर अगर इन्होंने प्रॉपरली पेमेंट नहीं किया, प्लेजिंग मतलब क्या, अल्टीमेटली आप लोगों ने किधर से पैसा उठाया, मतलब उनको अपने शेयर्स सिक्योरिटी के फॉर्म में दे दिए, अगर आप टाइमली पेमेंट नहीं करते हो तो उनके पास वो पूरा पावर है, वो क्या कर सकते हैं, उन, उनके जो शेयर्स है वो बाजार में बेच सकते हैं एंड पैसे को रिकवर कर सकते हैं। एंड अभी इतनी बड़ी हिस्सेदारी हंड्रेड परसेंट, मतलब वो शेयर्स कितने हो गए, जैसे कि आप लोगों ने देख लिया 65.18 परसेंट। सो स्पेसिफिकली वो कितना होता है तो नंबर ऑफ शेयर्स दिखाने के लिए मैं थोड़ा सा बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका हूँ। ये देखिए, ये है 65.18, मतलब कितने करोड़ शेयर है देखिए 242, जो अभी हम लोगों ने देखा था 242 करोड़ 26 लैक्स 89,293। सो इतने ज़बरदस्त शेयर्स, ये पूरे के पूरे शेयर्स अभी हम लोग को क्या देखने को मिल रहे हैं, 100% अभी गिरवी रखते हुए देखने को मिल रहे हैं, जैसे आप लोगों ने आर्टिकल में देखा वैसे। सो अभी सामने वाले के पास पावर है, वो चाहे तो टाइमली पेमेंट नहीं हुआ तो इन शेयर्स को बेच भी सकता है। सो इसीलिए मतलब बोलते हैं ना, शेयर होल्डर्स जो आप रहते हैं तो उनके लिए रिस्की चीज़ ये रहती है, इसीलिए तो प्लेजिंग अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि कल अगर ये रिपेमेंट ना कर दे, ये कुछ इसमें से अगर हिस्सा बेच के रिकवरी कर दे तो स्टॉक ज़बरदस्त गिर सकता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा शेयर्स है। 65% मतलब क्या हो गया, आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कंपनी है ऑलमोस्ट हम लोगों को किसी के हाथ में ऐसा देखने को यहाँ पे फिलहाल मिल रहा है। सो बस दोस्तों, जाते जाते इतना ही कहना चाहूँगा, वेदांता अगर आप लोग सीखना चाहते हो तो इस कंपनी के ऊपर ज़रूर फोकस रखना, राइट। मैं अगेन कहना चाहूँगा, यहाँ पे मैं कोई इन्वेस्टर हूँ नहीं। हाँ, छोटे मोटे शेयर्स मेरे पास भी चार पांच शेयर क्यों रखता हूँ मैं, सीखने के लिए, मैं बार बार बता चुका हूँ। इसके पहले भी जब ये अस्सी रुपये के आसपास था, मैंने खुद आप लोगों को बताया था चार पाँच शेयर मैं भी खरीद रहा हूँ, सीखने को मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि तभी डीलिस्टिंग का प्रोसेस चल रहा था। डीलिस्टिंग अगर होती है तो हम लोग ऑफर करेंगे। मैं आप लोगों को बता चुका था कि पाँच शेयर्स है, उसमें से दो तीन शेयर्स आप लोग डीलिस्टिंग के लिए चले जाओ, बाकी बचे हुए शेयर्स है वो डीलिस्ट हो जाने के बाद जाकर कंपनी को दे के आना, तो देख लेते हैं कैसा प्रोसेस रहता है। ये चीज़ें सीखने को मिलेगी, राइट। मैं कितना भी आप लोगों को थियोरी बोल दूँ, जो प्रैक्टिकल रहेगा वो आपको एक्चुअल नॉलेज देगा, बट वो डीलिस्टिंग ही फेल हो गए क्योंकि एल आई सी ने आप लोगों को जैसे मैंने शुरुआत में बताया वैसे ही। सो फिलहाल अगर देखा गया ये कोई इन्वेस्टमेंट वाला स्टॉक तो मुझे तो नज़र नहीं आता। ये स्टॉक कितना भी बढ़े, भरोसा रखना बहुत ही ज़्यादा रिस्क है, खास करके जब प्रमोटर अपनी ही कंपनी के शेयर्स इतने बड़े पैमाने के ऊपर, बड़ा पैमाना मतलब क्या, पूरा का पूरा ही तो गिरवी रखा हुआ है, तो एक अच्छा संकेत तो बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं है। इसके पहले भी ऐसा ही चल रहा था, बट अभी भी यही चीज़ हम लोग को कंटिन्यू देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो वेदांता अगर देखा गया मैक्सिमम चार्ट पैटर्न के हिसाब से भी, सो यहाँ पे अप्स एंड डाउन्स देख लेना कितने बड़े बड़े अप्स एंड डाउन्स है। सो ये ट्रेडर लोगों के लिए अच्छा लग रहा है, इन्वेस्टमेंट के हिसाब से अगर देखा गया तो इतना कोई खास मुझे तो नहीं लगता है। कंपनी बहुत बड़ी कंपनी है, नो डाउट, एक लाख बीस हज़ार तीस हज़ार करोड़ की कंपनी है, पी रेशो भी सब कुछ रीजनेबल नज़र आता है, बट जो पैटर्न देखने को मिल रहा है वो बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। सो, वेदांता में अभी पहले जो कहानी हुई, delisting then demerger, share holders ने अपना और स्टेक बढ़ा दिया यहाँ पे एंड उसके बाद pledge कर दिया। अभी इसके बाद की नेक्स्ट कहानी क्या रहेगी वो देखना भी अभी इंटरेस्टिंग बनता है। सो, ज़रूर चाहो तो वेदांता को स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। सो, आशा करता हूँ आप लोगों को इस वीडियो से भी कुछ नॉलेज मिला होगा, सीखने को मिला होगा। चाहो तो इस वीडियो को भी लाइक एंड शेयर कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।